नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका आपके चैनल SSC exam warrior पर। दोस्तों, Staff Selection Commission ने अपना कैलेंडर जारी कर दिया है। जैसा मैं आप लोगों को सभी वीडियोस में बताता जा रहा था कि बहुत जल्द आप लोग का एक कैलेंडर जारी होगा जिसमें सारी अपडेट होंगी कि आप लोग का एग्जाम कब शुरू होंगे। तो SSC CHSL का एग्जाम, जेई का एग्जाम, सीजीएल का एग्जाम, सीपीओ का एग्जाम, सभी के एग्जाम का एक नया कैलेंडर जारी किया है एसएससी ने, यानी Staff Selection Commission ने। अब दोस्तों आप लोग किसी भी एग्ज़ाम को लेकर कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा, सभी एग्ज़ाम की डेट निर्धारित कर दी है। एक जून को अपडेट आई है। सबसे पहले SSC exam warrior चैनल पर आप लोग ये अपडेट देख रहे हैं। अभी अभी की अपडेट है, notice regarding the schedule of examination. दो सौ छब्बीस के बी की पीडीएफ है जिसको आप लोग डाउनलोड कर सकते हैं। डाउनलोड करके आप लोग को पीडीएफ शो करा देता हूँ। तो यहाँ पर देखिएगा दोस्तों, Staff Selection Commission की तरफ से नोटिस आया है। देखिए शुरुआत में क्या लिखा हुआ है कि जो रिव्यू कर दी गई है सारी एक छः दो हज़ार बीस को, जो भी आप लोग को स्टेशन को लेकर एक कैलेंडर जारी होना था कि आप लोग कैलेंडर कब जारी किया जाएगा। जैसा आप लोगों को पता है इंडिया के अंदर लॉकडाउन चला हुआ था और अब इस लॉकडाउन को खोल दिया गया है, अनलॉक 1.0 कर दिया गया है और लॉकडाउन भी आप लोग का धीरे धीरे करके अनलॉक होगा। जैसे अभी आप लोग का एक चरण होगा, फिर दूसरे चरण में आप लोग का शुरू होगा खुलना। तो इस तरीके से जो है संभावना जताई गई कि अगस्त तक सारा लॉकडाउन खुलेगा, सभी इंडिया की सिचुएशन नॉर्मल हो जाएगी। तो इसलिए एसएससी ने जो है अगस्त की डेट दी है। यहाँ पर 15 अगस्त के बाद की डेट रखी गई है। तो 17 अगस्त यानी आप लोग सीएचएसएल के जो एग्ज़ाम है tier one for the left over, तो सिर्फ उन्हीं कैंडिडेट के एग्जाम होंगे जो बचे हुए हैं, यानी सभी एग्जाम, सभी कैंडिडेट के एग्जाम नहीं कराए जाएंगे, सिर्फ बचे हुए कैंडिडेट के एग्जाम होंगे। यहाँ पर क्लियरली मेंशन हुआ है for the left over candidate. तो इनके जो है एग्ज़ाम शुरू होंगे सत्रह आठ से इक्कीस आठ तक। अगर कोई कैंडिडेट एग्ज़ाम छोड़ भी चुका है ना, उसकी अगर एडमिट कार्ड आ चुके तो एग्ज़ाम भी छोड़ चुका है तो वो भी एग्ज़ाम नहीं दे सकता, यानी जिनके एग्ज़ाम आगे होने वाले थे जब से आप लोग एग्ज़ाम बंद किए हैं, तो सत्रह आठ से इक्कीस आठ तक और चौबीस आठ से जो है सत्ताईस आठ तक इस इन चरणों में आप लोग का एग्ज़ाम कंडक्ट कराए जाएंगे। यानी सत्रह आठ दो हज़ार बीस को, इक्कीस आठ दो हज़ार बीस को, चौबीस आठ दो हज़ार बीस को और सत्ताईस आठ दो हज़ार बीस को आप लोग का एग्ज़ाम होगा। नेक्स्ट बात करें तो Junior Engineer, Civil इंजीनियर के आप लोग के जो है एग्जाम होने थे, तो उसकी डेट जो रखी गई है एक सितंबर से जो है आप लोग के जेई के एग्ज़ाम शुरू होने वाले हैं टायर वन। एक सितंबर से चार सितंबर तक ये कंडक्ट कराए जाएंगे। इसके बाद सात सितंबर से एग्जाम होंगे Selection Post Examination, जो आप लोग की फेज़ एट के एग्जाम थे ये आप लोग के शुरू होंगे। इसके बाद आप लोग के Stenographer ‘C’ and D के Examination होंगे जो आप लोग के दस सितंबर से लेकर बारह सितंबर तक रहेंगे। क्लियर आप लोग का शेड्यूल रेगुलर है कि सत्रह से पेपर शुरू हैं और लगातार पेपर कंडक्ट करा रही है एसएससी। तो यहाँ पर देखिए जितने भी आप लोगों का जो डिले हुआ है ना, ये इसी टाइम में कवर करा लेगी। आगे बात करें तो आगे आप लोग का एग्जाम होगा सब इंस्पेक्टर का। अब Sub-Inspectors in Delhi Police और सीएपीएफ में आप लोग सीपीओ, एसएससी सीपीओ के नाम से जाना जाता है, ये आप लोग का एग्जाम होगा उन उनतीस सितंबर से यानी एक दस तक। तो आप लोग का अक्टूबर तक ये हो गया, एक अक्टूबर तक, और पाँच अक्टूबर को भी एग्जाम कंडक्ट कराया जाएगा। आगे बात करें तो आगे आप लोग का Junior Hindi Translator का आप लोग का एग्जाम होगा, इसका Tier-I होगा, तो आप लोग का ये छः अक्टूबर को होगा। इसके बाद देखिएगा कंबाइंड सीजीएल का Tier-II, यानी सीजीएल का Tier-II होना है, वो आप लोगों का रखा गया है चौदह अक्टूबर का। तो सबसे ज़्यादा अभ्यर्थी इसी का वेट कर रहे हैं, तो ये आप लोगों का चौदह अक्टूबर से सत्रह अक्टूबर तक रखा गया है। पूरा टाइम टेबल आप लोगों के सामने है, कब कब एग्जाम कंडक्ट कराने का। सिर्फ आप लोगों को प्रिपरेशन पे ध्यान देना है कम्प्लीटली। आप लोग अपनी प्रिपरेशन इस तरीके से रखनी है कि आप लोग इस टाइम पर आप लोगों की प्रिपरेशन कंप्लीट हो जाए और आप लोग एग्जाम में एक अच्छे स्कोर ला सकें। तो ये आप लोगों का कैलेंडर है, कैलेंडर का लिंक मैं आप लोगों को नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर, विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने सभी व्हाट्सएप ग्रुप्स पर इस वीडियो को शेयर जरूर कर लीजिएगा। चलिएगा, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इसी तरह की अपडेट के साथ। जब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।